हाई फ्रेंड्स कैसे आप लोग उमीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे तो चलिए आज हम देखने वाले हैं लड़का होने की लक्षन इससे पहले फ्रेंड हम आपको बता देते हैं कि हमारे जो चैनल वजेंडर परडिक्शन को बढ़ावा बिल्कुल भी नहीं देता यह और कुछ महिलाओं में देखेते तो बेबी क्या होता है लड़का होता है या लड़की होती है वही हमाँ पताने की कोशिश करते हैं और यह सिर्फ अनुमान लगाते हैं यह कुछ 100% सही नहीं होता बट एक मा की क्यूरिसी होती है कि जब वो कंसिव करती है तो गर में कि उन्हें जानने की क्यूरिसिटी बनी रहती है तो उसी को कम करने के लिए हम यह वेडियो बनाएं लेकिन हमारा जो चैनल वह जेंडर प्रिक्शन को बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं देता लड़का हो या लड़की मा के लिए बाप के लिए समान ही होते हैं तो चलिए हम देखते हैं गर्ब में लड़का होने और लड़की होने की लक्शन फ्रेंड यह लक्शन नहीं मैं अल्ट्रा साउंड रिपोर्ट से आपको बताने वाली वह अल्ट्रा साउंड रिपोर्ट से हम जानेंगे जैसे कि अगर से अल्ट्रा साउंड रिपोर्ट में अगर से बे बेबी बॉय होने की संभावना बढ़ जाती है ऐसा कहा जाता है और ऐसा माना जाता है 150 के उपर ही तो ऐसा कहती है 140 150 के तो बेबी गल होने की संभावना बढ़ जाती है ऐसा अनुमन लगाते हैं अगर से और फ्रेंड आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज आप हमार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और कमेंट्स में जरूर बताईए आपके अल्ट्रसाउंड रिपोर्ट में आपकी बेबी की हार अड़ पीट कितनी है आपके कमेंट्स में जरूर बताए धन्यवाद